नमस्कार, और आप देख रहे हैं UP twenty four News. और UP twenty four News आपको करवाने जा रहा है भीम कुंड के दर्शन। अगर आपने अभी तक नहीं किए हैं भीम कुंड के दर्शन तो आइए आज हम आपको उस भीम कुंड के दर्शन की तरफ लिए चलते हैं। सबसे पहले बता दें कि मध्य प्रदेश के छतरपुर जनपद स्थित बाजना गांव के पास यह कुंड स्थित है। यह बुंदेलखंड क्षेत्र में के अंतर्गत करीब सड़क मार्ग से 77 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। आपको बताते चलें कि भीमकुंड एक प्राकृतिक जल स्रोत है और एक पवित्र स्थान भी है जो महाभारत के युग से है। कहा जाता है कि कुंड तालाब का पानी इतना साफ और पारदर्शी है कि पानी में मछलियों को भी तैरते हुए देखा जा सकता है। कुंड में लगभग तीन मीटर दूरी पर एक गुफा भी स्थित है, जैसा कि आप इस तस्वीरों में भी देख पा रहे होंगे। इसके साथ इस कुंड का गहरा नीला पानी है, ये आप देख सकते हैं तस्वीरों में। कहा जाता है कि महाभारत में भीम कुंड को पांडवों से जोड़ा जाता है। कहा जाता है कि महाभारत के युग में भीम का गदा इसी जगह गिर गया था, तभी से यह कुंड अस्तित्व में आ गया। गुफा की छत में कुंड के ठीक ऊपर एक छोटा सा द्वार है, तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं। एक अन्य किंवदंती है, वैदिक ऋषि नारद ने भगवान विष्णु की स्थिति में गंधर्व प्रणव आकाशी गीत का प्रदर्शन किया। उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर विष्णु कुंड से निकले और विष्णु के काले रंग के कारण पानी नीला हो गया। पुल को नीलकुंड या नीले कुंड के नाम से भी जाना जाता है। इस कुंड के देखने के लिए श्रद्धालुओं की अपार आस्था है और श्रद्धालु लगातार इस कुंड के दर्शन करने भी आते हैं। दर्शन के साथ इस कुंड में स्नान भी करते हैं। आपको बता दें कि इसकी गहराई का अंदाज़ा अभी तक वैज्ञानिक भी नहीं लगा पाए हैं कि आखिर इस कुंड की गहराई कितनी है। और मैं आपको आगे ये तस्वीरें दिखा रहा हूँ, आप ठीक ये देख सकते हैं, ये बच्चे हैं जो कि कुंड में यहाँ पर स्नान कर करेंगे। और ये पूरा हम आपको दिखा रहे हैं, ये महल की तरह पूरा ये कुंड है। भगवान शिव का ये मंदिर भी आप देख सकते हैं जो कि प्राचीन मंदिर है। इसी कुंड के ठीक बगल में ये मंदिर है। और मैं आपको ये तस्वीरें दिखा दूं, यहाँ से कुंड के अंदर जाने वाला ये सीढ़ियाँ आपको नज़र आ रही हैं। और अगर आपने भी कुंड के दर्शन नहीं किए हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें और कुंड के दर्शन अवश्य करें।